Hello friends, welcome in Pushpa's tutorial. Today we are learn the subject uh, Rimzim Hindi के पाठ्यपुस्तक फॉर कक्षा फाइव, मतलब पांचवी कक्षा का हिंदी सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं CBSE board का। ये कविता है ek maa ki bebasi. इस कविता को पढ़ते समय आंखों के सामने कई चित्र बनते हैं। बचपन का चित्र, बचपन के खास समय और साथियों का चित्र, उन साथियों में एक खास साथी रतन का और एक माँ का चित्र है। देखो यहाँ पे एक चित्र हमें दिया हुआ है और वहाँ पे सारे बच्चे खेल रहे हैं, पतंग उड़ा रहे हैं, बराबर है। इसे पढ़ो और महसूस करो। कविता धीरे धीरे पढ़ने की चीज है, मतलब कविता धीरे धीरे पढ़ने वाली चीज है, क्योंकि कविता को हम जितना धीरे धीरे पढ़ेंगे उतना ज्यादा वो हमें समझ में आएगी, भाएगी। उसे मन में उतरने की का, का, उतरने में काफी समय लगता है। कभी कभी तो बरसों बाद हम बचपन की पढ़ी कविता पढ़ते हैं तो लगता है पहली बार पढ़ा है इसे। कविता पढ़ने के बाद मन के किसी कोने में घर बना लेती है, किसी मौके पर वह उभर आती है। कविता, कहानी सबके साथ यह होता है, इसलिए हमें इससे चिंतित होने की जरूरत नहीं कि कविता एक बार में पूरी तरह समझ में आ रही है या नहीं। अगर उसे सिर्फ एक चित्र ही उभारता है तो भी कविता कामयाब है। म्हणजेच काय, तर कविता वाचल्यानंतर आपल्याला कविता वाचल्यानंतर जर आपल्याला तो चित्र डोळ्यासमोर उभा होत असेल तर ती कविता आपण समजलो असं समजायला काहीही हरकत नाही। तर चला आता आपण ही कविता शिकूया आणि तिचा अर्थ जाणून घेऊया। न जाने किस अदृश्य पड़ोस से निकल कर आता था वह खेलने हमारे साथ। म्हणजे कुठल्या एका अदृश्य शेजारी होतं, काय माहिती कुठे राहत होता हा मुलगा की जो आमच्यासोबत खेळायला यायचा। रतन जो बोल नहीं सकता था, त्याचं नाव आहे रतन की जो बोलू शकत नव्हता। खेलता था हमारे साथ एक टूटे खिलौने की तरह, जणू काही तुटलेला खेळणा आहे की काय अशा पद्धतीने तो आमच्यासोबत खेळायचा। देखने में हम बच्चों की ही तरह, दिसायला तर आमच्या सारखाच होता। था वह भी एक बच्चा, आमच्यासारखाच लहान मुलगा होता। लेकिन हा बच्चों के लिए अजूबा था, परंतु आम्हा मुलांसाठी तो एक मोठा अजूबा होता, आश्चर्य होता। क्योंकि हमसे भिन्न था, कारण तो आमच्यापेक्षा वेगळा होता।
थोडा घबराते भी थे हम उससे. आम्हाला थोडी त्याची भीती देखील वाटत होती, क्योंकि समझ नहीं पाते थे, कारण आम्हाला समजत नव्हतं. उसकी घबराहट को, त्याच्या घा त्याच्या घा तो आम्हाला ऍक्च्युली घाबरत होता, पण आम्ही त्याच्या त्या घाबरण्याला समजत नव्हतो. न इशारों में कहीं उसकी बातों को, आणि त्याने जे इशारे केले ते ते, ते देखील त्याची देखील भाषा आम्हाला समजत नव्हती. न उसकी भयभीत आंखों में हर समय दिखती उसके अंदर की छटपटाहों को. त्याच्या घाबरलेल्या डोळ्यांमध्ये आम्हाला त्याचं जे धडपडणं आहे ते म्हणजे ते दिसत नव्हतं त्यावेळी अगदी लहानपणी. जितनी देर वह रहता पास बैठी उसकी माँ. तो आमच्यासोबत खेळायला आल्यानंतर त्याची आई देखील त्याच्या आजूबाजूलाच बसलेली राहायची. निहारती रहती उसका खेलना, आणि बघत बसायची की तो कसा कसं खेळत आहे. अब जैसे जैसे कुछ बेहतर समझने लगा हूँ उनकी भाषा जो बोल नहीं पाते हैं. आणि आता मी आता मोठा झालो आहे, कवी म्हणत आहेत की मी आता मोठा झालो आहे, परंतु आता मला हळूहळू न बोलणाऱ्या न ऐकू येणाऱ्या लोकांची भाषा थोडी थोडी समजायला लागली आहे. याद आती रतन से अधिक उसकी माँ की आंखों में झलकती उसकी बेबसी. आणि तेव्हा मला आठवण येते की लहानपणी रतन नावाचा मुलगा जेव्हा असाच मुका बहिरा होता की तो आमच्यासोबत खेळायला यायचा, त्याची ती भाषा, त्याचे ते डोळे, त्यापेक्षाही त्याचे आईच्या डोळ्यात असलेली त्याबद्दलची चिंता मला अजून तशीच ठळकपणे आठवते. अशी कुंवर नारायण यांनी लिहिलेली ही कविता आहे. मला वाटते तुम्हाला ती समजली असेलच. आता आपण ही कविता तालासुरात म्हणूया. न जाने किस दुष्ट पड़ोस से निकल कर आता था वह खेलने हमारे साथ. रतन जो बोल नहीं सकता था खेलता था हमारे साथ. एक टूटे खिलौने की तरह देखने में हम बच्चों की ही तरह था वह भी एक बच्चा, लेकिन हम बच्चों के लिए अजूबा था क्योंकि हमसे भिन्न था. थोड़ा घबराते भी थे हम उससे क्योंकि समझ नहीं पाते थे उसकी घबराहटों को, न इशारों में कहीं उसकी बातों को, न उसकी भयभीत आंखों में हर समय दिखती उसके अंदर ही छटपटाओं को. जितनी देर वह रहता पास बैठी उसकी माँ निहारती रहती उसका खेलना. अब जैसे जैसे कुछ बेहतर समझने लगा हूँ उनकी भाषा जो बोल नहीं पाते हैं, याद आती रतन से अधिक उसकी माँ की आंखों में झलकती उसकी बेबसी. कुंवर नारायण जी ने लिखी हुई ये कविता है. मुझे लगता है वो आपको समझ में आई रहेगी. ऐसे ही आगे की वीडियो देखने के लिए, आगे के लेसन समझने के लिए चैनल जरूर सब्सक्राइब करना. Thank you.